सो, दोस्तों इस वीडियो में हम रिव्यू लेके आए हैं आपके पास J M I Jamia Millia Islamia university, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और दिल्ली में यमुना किनारे स्थित है। जी हाँ, उन्नीस सौ बीस में स्टैब्लिश हुई है यूनिवर्सिटी, लेकिन हम जो बात करने वाले हैं वो लॉ डिपार्टमेंट की यानी Faculty of LAW की बात करने वाले हैं, जो बहुत बाद में स्टैब्लिश हुआ और यहाँ पे ये क्या क्या आपको ऑफर कर रहा है प्रोग्राम्स, क्या क्या यहाँ पे आपका fees structure होगा, सीट इंटेक क्या है, क्या सोसाइटीज़ हैं। यहाँ चूंकि थोड़ा सा reservation criteria चलता है तो रिजर्वेशन की क्या कैसे नॉर्म्स हैं, वो सारी चीज़ों को डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, किस किस प्रकार के कोर्सेज ये ऑफर कर रहे हैं, तो सारी जानकारी उन स्टूडेंट्स के लिए जो jmi को टारगेट कर रहे हैं लॉ कोर्सेज के लिए। दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक ये जानकारी पहुंच जाए, और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है ताकि सारी रिलेटेड अपडेट्स चाहे कॉलेज की हो, कोर्स की हो या करियर से जुड़ी आपको मिलती रहे। तो चलो भैया, Faculty of law J M I की बात कर रहे हैं हम, jamia millia islamia university की। मेजेंडा लाइन पे ये पड़ता है, इनका स्टेशन जो है वो jmi के नाम से ही मशहूर है। उन्नीस सौ नवासी में देखो यार, स्टैब्लिशमेंट जो हुआ है यूनिवर्सिटी का jmi का उन्नीस सौ बीस में हुआ है, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पे Faculty of LAW है वो भाई नाइनटीन एटी नाइन में स्टैब्लिश करा गया था और उसके बाद से ही यहाँ पे लॉ के कोर्सेज कंडक्ट हो रहे थे। पहले क्या हो रहा था, एल एल बी कराया जाता था थ्री ईयर प्रोग्राम, लेकिन जब से वो इंटीग्रेटेड प्रोग्राम आ गए फाइव ईयर वाले तो उसको रिप्लेस कर दिया गया। ठीक है भैया, चलो ये दिल्ली में है, बहुत बढ़िया, ये हमें पता ही है, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। सो <clears throat> ये बिल्कुल समस्या का विषय नहीं है क्योंकि दिल्ली में सारी की सारी कनेक्टिविटी अवेलेबल है, तो रीच करना बहुत आसान है, यहाँ पे कोई दिक्कत है नहीं। इनका बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात कर लें तो हाँ, जो मैंने बताया आपको दो हज़ार दो तीन से क्या है सेशन से ये फाइव ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम को रिप्लेस कर दिया गया है यहाँ से, ठीक है। तो B A L L B के ये कोर्स कंडक्ट यहाँ पे करा रहे हैं, कोई दिक्कत परेशानी जो भी लगे भैया आप देख लो। यहाँ पे मुझे लगता है कि कोर्सेज जो कंडक्ट करा रहे हैं सारे कोर्स इनके पास अवेलेबल हैं। स्टार्टिंग की अगर हम बात करें, मतलब बिल्कुल शुरुआती यूजी प्रोग्राम्स, इसके अलावा फिर पीजी प्रोग्राम्स है ना, पीएचडी तक करा रहे हैं भैया ये, ठीक है। इसके अलावा पीजी डिप्लोमा भी करा रहे हैं, है ना, पीजी डिप्लोमा। तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपको। क्या क्या है, आप पीएचडी कर सकते हैं, एलएलडी जिसको कहा जाता है, एलएलडी है ना, डॉक्टरेट ऑफ लॉ। इसके अलावा मास्टर्स प्रोग्राम यानी पीजी वाले अगर देखें तो एलएलएम रेगुलर भी करा रहे हैं और सेल्फ फाइनेंस्ड भी करा रहे हैं। रेगुलर मतलब यहाँ आपको सारी सुविधाएं मिलेंगी, इनकी स्कॉलरशिप्स और ये जो भी आपको मदद कर सकते हैं अलग प्रकार से फाइनेंशियली नॉन फाइनेंशियली, तो वो आपको मिल जाएगी। सेल्फ फाइनेंस्ड आप जानते होंगे कि इनमें मदद आपको नहीं मिलेगी, स्कॉलरशिप वगैरह कुछ भी फाइनेंशियली आपकी कोई मदद नहीं की जाएगी, सारा आपको ही वहन करना पड़ेगा खर्चा, ठीक है, हर एक चीज़ का।
ऐसे ही L L M executive self finance programme है। पोस्ट ग्रेजुएशन पीजी डिप्लोमा की अगर बात करें तो P G diploma in labour law, देखो मैंने वीडियो बनाया हुआ है पीजी या डिप्लोमा इन लेबर लॉ पे, जिसमें क्या है, कैसे हैं, कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो वो वीडियो जाके आप डिटेल में देख सकते हैं। वैसे ही एयर स्पेस लॉ का भी ये डिप्लोमा प्रोग्राम कराता है। यूजी में B A L L B honours ये कंडक्ट करा रहे हैं, और दूसरा वही कोर्स है जो कि सेल्फ फाइनेंस होने वाला है, खुद का ही आपको फाइनेंस यहाँ पे सारा खर्चा वहन करना होगा, ठीक है। तो ये सारे कोर्सेज हैं जो jmi से आप कर सकते हैं, यहाँ पे ये ऑफर्ड कोर्सेज है। इसके अलावा यहाँ पे सीट इंटेक्स की बात कर लें तो भैया साठ सीटें हैं रेगुलर और साठ ही सीटें हैं आपकी सेल्फ फाइनेंस्ड, यानी एक सौ बीस, ठीक। क्या एलिजिबिलिटी चाहिए आपको यहाँ पे, तो एलिजिबिलिटी आपकी बहुत ज़्यादा नहीं मांगी है, ट्वेल्थ क्लास या उसके इक्विवेलेंट जो भी बोर्ड आपके माने, पचास प्रतिशत एग्रीगेट होने चाहिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। और साथ ही साथ इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो इम्पोर्टेंट है, है ना, तो ज़रूरी, क्योंकि कोर्स जो है वो इंग्लिश में है तो इंग्लिश आना इंपॉर्टेंट है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर बात करें तो इनका jmi का एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें पचास परसेंट के बेसिस आपका ये एग्रीगेट होना चाहिए, जो इंपॉर्टेंट हो जाता है। आर ओ आई की बात करें, आर ओ आई मतलब क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। कहने का मतलब ये है कि हमने जो इन्वेस्ट किया उस पर हमें कितना रिटर्न मिलेगा। तो आर ओ आई अच्छा हो जिन भी यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज का, वो अच्छे माने जाते हैं। यानी हमने मान लो दस रुपये इन्वेस्ट किया और हमें पचास रुपये मिल रहे हैं, तो हमें कितना पाँच गुना रिटर्न मिला ना, तो यही चीज़ हो जाती है। यहाँ पे अगर बात करें तो भाई <clears throat> आर ओ आई में साठ सीट ऑफर्ड है, मीडियन सैलरी का जो इनकी बात करें फाइव पॉइंट फोर, ठीक है, और total tuition fee fifty two K, बावन हज़ार का इनका fees structure है। आप मान के चलिए ये आपको आर ओ आई दिख रहा है कि रिटर्न क्या मिल रहा है हमें, तो अच्छा खासा रिटर्न आपको मिल जाएगा। लेकिन ये जो है ये क्या है, रेगुलर सीट्स हैं। वहीं अगर हम सेल्फ सफिशिएंट की या सेल्फ फाइनेंस की बात कर लें तो सीट तो साठ यहाँ भी है, फीस जो है आपको वो टोटल दो लाख करीब जो है, दो लाख से थोड़ा सा ज़्यादा आपको पे करनी होती है। और वहीं मीडियन सैलरी जो पैकेज रहे हैं वो तो फाइव पॉइंट फोर के अराउंड ही है, तो थोड़ा सा कम हो जाता है बस। वो क्यों? क्योंकि सेल्फ फाइनेंस से पैसा आपका यहाँ लग रहा है, यहाँ पैसा कितना लग रहा है, बावन हज़ार ही लग रहा है और आपको पाँच लाख करीब रिटर्न मिल रहा है। तो ये है, हालांकि यहाँ भी कम नहीं है भाई, दुगने से ज़्यादा, ढाई गुना आपको रिटर्न मिल रहा है, कहीं से ख़राब मुझे नहीं लगता कि होगा। ये टोटल फीस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आर ओ आई के टर्म्स में भी मुझे लगता है jmi अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसके अलावा रिजर्वेशन जो इंपॉर्टेंट है, देखो यार ये jmi जो है ये पचास परसेंट रिजर्वेशन चलती है इनके, पचास परसेंट अलग अलग कैटेगरी वाइज चलता है, बाकी पचास में सबके लिए है, लेकिन पचास परसेंट का रिजर्वेशन, जिसमें से तीस प्रतिशत का रिजर्वेशन जो है वो किसके लिए है, मुस्लिम एप्लीकेंट्स के लिए। सारे प्रोग्राम्स में सारे प्रोग्राम्स में तीस परसेंट का टोटल यहाँ पर रिजर्वेशन है। इसके अलावा दस परसेंट का जो रिजर्वेशन है वो वुमेन्स कैंडिडेट हैं जो मुस्लिम हैं उनके लिए सारे प्रोग्राम्स। और फिर दस परसेंट का जो है वो यहाँ पे reservation O B C, S C, S T वगैरह में जो कैंडिडेट हैं, है ना, लेकिन वो मुस्लिम कैंडिडेट्स की ही बात चल रही है, ठीक है। तो इनके लिए ये reservation criteria इन्होंने रखा हुआ है पचास परसेंट का। अब भैया reservation for Muslim O B C candidate will only be applicable to the candidates belonging to the non creamy layer. ये इन्होंने साफ कर दिया है कि जो ओ बी सी में है, नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं, उनको ही रिजर्वेशन मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो ये भी क्लैरिटी आपको रखना है अगर आप यहाँ पे ऐसा चाह रहे हैं रिजर्वेशन आपको मिल जाए तो। फिर यहाँ फैसिलिटीज़ कमिटीज़ की बात कर लें तो क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। मूट कोर्ट फैसिलिटी तो है ही, और उसके लिए moot court society. Moot court बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके कोर्स में, है ना, क्योंकि आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, तो कोर्ट प्रैक्टिस के लिए मूट कोर्ट सेशंस चलते हैं, बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स भी होते हैं अलग अलग यूनिवर्सिटी में, इंटर यूनिवर्सिटी और सारे लेवल्स पे ये होते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। डेप्सो ये डिबेटिंग सोसाइटी है। इसके अलावा लीगल एड सोसाइटी है, रिसर्च कमेटी है, अलग अलग रिसर्च जो है नए नए टॉपिक्स पे, नए नए लीगल जो भी एस्पेक्ट्स चल रहे हैं उन सब पे चीज़ें होती है। ए डी आर कमेटी भी है, quiz committee, sports committee, sports वाले बच्चों के लिए, ठीक है। तो अगर हम एकोमोडेशंस की बात करें, यहाँ पे फैसिलिटी रहने की क्या है, तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो क्या है, प्रेफर करते हैं बाहर रहना फ्लैट्स में। साथ ही साथ हॉस्टल लाइफ कोई बहुत अच्छी नहीं है, तो <clears throat> यहाँ थोड़ी सी समस्या हो सकती है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो चाह रहे थे कि एक अच्छी जीवन हो, मूवीज़ में या बहुत सारे अलग अलग सीरियल्स में जो दिखाते हैं हॉस्टल लाइफ वैसी मिल जाए, लेकिन वो हर जगह सही नहीं होती है। क्यों चुनना चाहिए jamia, jmi ही क्यों, क्या ऑप्शन है, क्या अच्छाई है, इन सारी चीज़ों की बात करें तो jmi में यहाँ पे हैपनिंग सोसाइटी कुछ ना कुछ होता ही रहता है, है ना, चर्चा का विषय बना रहता है, साल भर बना रहता है। फेमस तो है ही अपने आप, क्योंकि अच्छे अच्छे एलुमनाइज यहाँ से पढ़ के निकले हैं और बहुत नाम रोशन किया हुआ है। इंफ्रा बहुत अच्छा है, है ना, हेक्टिक ज़्यादा शेड्यूल नहीं होता है, डी यू में बहुत हेक्टिक शेड्यूल होता है, इसकी अपेक्षा यहाँ jmi में बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल नहीं है। एक्सपोजर हमने देख ही लिया कि एक मीडियन फाइव पॉइंट फाइव के अराउंड, साढ़े पाँच के अराउंड ये आपका रहता है, ठीक है। टोटली अल्कोहल बैन है यूनिवर्सिटी कैंपस में, ठीक है। अटेंडेंस का कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं है कि भैया इतनी होनी ही चाहिए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ना हो, लेकिन अगेन बहुत ज़्यादा प्रेशराइज नहीं करते हैं और सभी एरिया से यहाँ के पढ़े हुए बच्चे जो हैं अच्छा खासा मुकाम हासिल कर चुके हैं, अच्छा नाम कर चुके हैं। तो ये सारी चीज़ें मुझे लगता है ये खास बनाती हैं किसको, jmi को, jamia millia islamia university को। तो भैया ये हो गई बात पूरी किसकी, J M I की। अब मुझे लगता है कि आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अगर आप टारगेट यहाँ कर रहे हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि अगला रिव्यू किस कॉलेज यूनिवर्सिटी का आप चाहते हैं, और दोस्तों मैं भी शेयर कर दीजिएगा ताकि हम क्या कर पाएँ, आपके लिए हेल्प करके ये वीडियोस में पूरे रिव्यूज़ दें और आपको सच्चाई पता चल पाए और अपना करियर आप परस्यू कर पाए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.